नमश्कार दोस्तों, दोस्तों जब भी हम ऑयल चेंच करते हैं या करवाते हैं, तो हम ऑयल की ग्रेडिन, किस टाइप का ईूज सिंथेर्टिक या मल्टि ग्रेड इस बात का तो ध्यान रखते हैं और यह भी दान रखते हैं कभी भी oil का level कम नहीं होना चाहिए पर क्या इस बात का ध्यान रखते हैं अगर oil का level बहुत ज्यादा हो गया तो इससे engine पर क्या प्रभाव पड़ेगा दोस्तो जाते लोग जब oil change करते हैं तो उनकी चिंता इस बात पर रहती है कि engine oil bottle पूरी खाली होनी चाहिए एक भून भी oil नहीं बचना चाहिए वो इस बात पर ध्यान नहीं देते कि कार के oil chamber की capacity क्या है दोस्तो अगर engine oil level इतना है कि वो crank shark के contact में है तो उससे क्या होगा जब crank shark rotate करेगी तो oil air के contact में आकर form बनाए लएगा मतलब air bubbles बनाए लएगा oil pump oil pan से oil सक करके engine में distribute करता है अब क्या होगा जो oil pump है वो oil और form का mixture distribute करेगा जिससे क्या है proper lubrication नहीं हो पाएगा जो oil का काम होता है वो एक film create करता है moving parts के बीच में अब air bubbles होने की वज़े से metal to metal contract होगा जिससे wear and tear होता है इसके साथ साथ oil जादा होने की वज़े से oil pressure भी build up हो सकता है जहां पर weakest point है जैसे seal और gasket वहां से leakage भी हो सकता है दोस्तों आपके कार में कितना engine oil आएगा उसकी quantity आप कार की manual book से check कर सकते हैं और अभी मैं Hyundai cars की engine oil quantity share कर रहा हूं इसको आप check कर सकते हैं दोस्तों जब भी आप engine oil का level check करें तो गाड़ी को flat surface पर खड़ा कर दें उसके बाद oil check करें oil का level होता है वो full या उससे कम ही होना चाहिए अगर full से थोड़ा ज़ाधा है तो ठीक है पर next time आप कोशिश करिए फिल के ब्राबर होना चाहिए अगर full से बहुत ज़ाधा है तो आपको जो access में oil है उसको आप निकलवाईए अब बात करते हैं जो access में oil है उसको कम कैसे कर स तो साव बरतन में ट्रेन करके उसे री यूस कर सकते हैं। दूसरा तरीका है ओईल एक्स्टेक्शन पंप जो की सर्विस सेंटर पर उपलब्द रहता है। महाँ पर जाकर आप एक्सिस ओईल को निकलवा सकते हैं। तो दोस्तो जादा इंजन ओईल फायदे मंद होने की वज़ाए नुकसान दायक ही होता है। दोस्तो इस वीडियो को मैं यहीं पर समाप्त करूँगा और आपसे विदा देना चाहूँगा। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।